तो दोस्तों JSW Steel के क्वार्टर फोर के नतीजे सामने आ चुके हैं, जिसमें कई पॉजिटिव पॉइंट्स देखे गए हैं। और हो सकता है कि ये कंपनी डिविडेंड भी दे, क्योंकि इस रिजल्ट में डिविडेंड के बारे में भी बात की गई है। तो चलिए जानते हैं क्या कुछ है इस क्वार्टर फोर के रिजल्ट में। और अभी स्टॉक की प्राइस भी एक सही लेवल पे है, तो अगर आप यहाँ पे बाइंग करते हो तो हो सकता है कि आने वाले समय में ये स्टॉक आपको डिविडेंड भी दे और साथ में अच्छा परफॉर्म भी करे। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर ले। अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो आप कमेंट कर सकते हो। अगर आप मेरे साथ किसी भी कंपनी में Demate account बनाते हो तो उसके लिए आपको इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग के बेसिक कोर्स दिए जाते हैं फ्री में, और आपको एक महीने के लिए Free Trading calls भी दी जाती है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं जेएसडब्ल्यू के क्वार्टर फोर के रिजल्ट के बारे में। तो दोस्तों अगर हम स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट की बात करें तो यहाँ पे आप देखोगे कि कंपनी ने पिछले क्वार्टर के मुकाबले अच्छा रेवेन्यू जनरेट करके दिखाया है। पिछले क्वार्टर में 28,850 करोड़ की रेवेन्यू थी और इस बार ग्रोस सेल्स और अदर ऑपरेशंस इनकम मिला के टोटल रेवेन्यू 36,011 करोड़ की है। और दोस्तों टोटल इनकम की बात करें तो पिछले क्वार्टर में 29,244 करोड़ की टोटल इनकम थी और इस क्वार्टर में 36,427 करोड़ की टोटल इनकम है, जो कि पिछले क्वार्टर के मुकाबले ज्यादा है। एक्सपेंसेस की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हर बार की तरह कंपनी में मटेरियल कंज्यूम करने का कॉस्ट ज्यादा लगा है और इस बार सत्रह हजार छियानवे करोड़ का कॉस्ट लगा है। अगर बात करें टोटल एक्सपेंस के बारे में तो आप देख सकते हो कि पिछले क्वार्टर में 24,177 करोड़ का टोटल एक्सपेंस था और इस क्वार्टर में 31,646 करोड़ का टोटल एक्सपेंस है। दोस्तों अगर यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि प्रॉफिट बिफोर टैक्स चार हजार उनसठ करोड़ की है, जो कि पिछले साल के मुकाबले थोड़ा कम है। दोस्तों अगर यहाँ एसेट्स की बात की जाए तो यहाँ टोटल एसेट्स एक लाख बासठ हजार आठ सौ सत्तर करोड़ का है और टोटल इक्विटी एंड लायबिलिटीज की बात की जाए तो एक लाख बासठ हजार आठ सौ सत्तर करोड़ की है, जो कि पिछले साल के मुकाबले ज्यादा है। दोस्तों कंपनी के डेप्ट की बात की जाए तो डेप्ट काफी घटा है। आप देख सकते हो कि इस क्वार्टर में डेप्ट काफी घटाया गया है। टोटल डेप्ट टू टोटल एसेट्स देखें तो यहाँ पे 0.31 करोड़ का है, जो कि पिछले क्वार्टर के मुकाबले काफ़ी कम है। दोस्तों यहाँ पे अगर बात करें नेट प्रॉफिट मार्जिन की तो यहाँ पे 7.32% का नेट प्रॉफिट मार्जिन दिखाया गया है इस क्वार्टर में। दोस्तों नेटवर्थ की बात करें तो पिछले क्वार्टर के मुकाबले नेटवर्थ भी बढ़ा हुआ है, यहाँ पे सत्तावन हजार तैंतीस करोड़ का नेटवर्थ है। तो दोस्तों यहाँ पे फिलहाल मैं आपको कंसोलिडेट डाटा यहाँ पे कंपनी का नहीं बता रहा हूँ, स्टैंड अलोन डाटा ही बता रहा हूँ, क्योंकि हम बात कर रहे हैं सिर्फ JSW Steel stock के बारे में। दोस्तों यहाँ स्टैंड अलोन परफॉर्मेंस की बात की जाए तो quarterly net profit after tax दो हज़ार छः सौ सैंतीस करोड़ का है और क्वार्टरली ऑपरेटिंग ईबिट 6,907 करोड़ का है, जो कि ईयर ऑन ईयर 14% घटा है। और क्वार्टरली रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस की बात की जाए तो 36,011 करोड़ का रेवेन्यू है, जो कि ईयर ऑन ईयर 48% बढ़ा है। दोस्तों एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि इस रिजल्ट में डिविडेंड की भी बात की गई है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने सत्रह रुपये पैंतीस पैसे की डिविडेंड को रिकमेंड किया है कि हो सकता है कि हमें सत्रह रुपये पैंतीस पैसे का डिविडेंड मिले। और दोस्तों यहाँ पे कंसोलिडेट डाटा और स्टैंड अलोन डाटा अगर आपको समझ नहीं आ रहा है तो मैं एक वीडियो बना के समझा दूंगा ताकि आप अच्छे से समझ पाओ।
तो दोस्तों इस रिजल्ट में हमारे लिए कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट बातें हैं, जैसे कि कंपनी का टोटल इनकम बढ़ के सैंतालीस हज़ार एक सौ अट्ठाईस करोड़ का हो गया है और कंपनी ने फाइनल डिविडेंड सत्रह रुपये पैंतीस पैसे पर शेयर डिक्लेयर किया है, जो कि अच्छी बात है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप कंपनी का चार्ट देखोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कंपनी अभी बहुत ही नीचे आ चुकी है। तो दोस्तों कंपनी का करंट प्राइस पाँच सौ अड़तालीस रुपये का है, जो कि एक सही मौका है अगर आप इस कंपनी के शेयर को परचेज करना चाहते हो तो, या आपने पहले से अगर परचेज करके रखा है तो यहाँ पे आप Positional Strategy को अपनाते हुए कुछ और शेयर खरीद सकते हो, लेकिन अपना पूरा रिसर्च कर ले और अपनी मर्जी के मुताबिक ही खरीदें। तो दोस्तों आपने देखा कि कंपनी ने एक अच्छा क्वार्टर रिजल्ट परफॉर्म किया है और कंपनी ने पाँच साल में 42.91% का CAGR profit show किया है और कंपनी लगातार अच्छा डिविडेंड परफॉर्म कर रही है। तो दोस्तों कंपनी का ये कुछ डाटा था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दें और आपके मन में कोई सवाल हो तो ज़रूर बताएं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं ब्रेक के बाद एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार।